Hello friends, Helios coaching Himachal में आपका स्वागत है। मैं रजत ठाकुर आज से आपके सामने एक प्रश्नोत्तरी सीरीज़ लेके आ रहा हूं, जिसमें हमने topic wise topics MCQ solve करने हैं। इन एमसीक्यूज़ के माध्यम से आपको पेपर में हेल्प मिलेगी, भले वो पेपर आपका रहेगा हिमाचल की हिमाचल पुलिस का, चाहे हिमाचल फॉरेस्ट गार्ड का, चाहे हिमाचल अलाइड एग्जामिनेशन का, चाहे हमीरपुर बोर्ड के थ्रू जो भी एग्जाम्स रह रहे हैं, जैसे क्लरिकल के, जेओ के, जहाँ पे जी जी के सेक्शन पूछा जाएगा, वो सारे पेपर्स आपके यहाँ कंप्लीट हो जाएंगे। साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट में सीजीएल का पेपर, सीएचएसएल का पेपर, आरआरबी में एनटीपीसी का पेपर, जहाँ पे भी जीके का सेक्शन रहेगा, ये प्रश्नोत्तरी सीरीज़ आपकी हेल्प करेगी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये प्रश्नोत्तरी सीरीज़ का जो भी वीडियो रहेगा वो आपको हेल्प करेगा। किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं तो आप इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से हेल्प ले सकते हैं। यदि आपको वीडियोज़ हमारी पसंद आएंगी तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस शेयरिंग के माध्यम से आप उन बच्चों तक हम टारगेट कर सकते हैं जो घर बैठे तैयारी कर रहे हैं। और हमारे ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप कंसर्न कर सकते हैं। हमारे जितने भी नंबर्स हैं उनको मैं लास्ट में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो सबसे पहला आपका क्वेश्चन है बच्चों संविधान सभा से। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो बच्चों इसके पीछे की जो स्टोरी है आपको पता है कि अठारह सौ पचासी में सबसे पहले राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। जैसे ही राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, अब राष्ट्रीय आंदोलन का वो चरण शुरू हो गया था अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस का। और शुरुआत का जो चरण था उसको क्या बोला जाता है बच्चों? उदारवादी चरण। तो इस उदारवादी चरण में अब धीरे धीरे प्रक्रियाएं शुरू हो रही थी और पत्र व्यवहार के माध्यम से जो भारतीय लोग थे वो अंग्रेजों के सामने अपनी डिमांड्स रख रहे थे। तो उसी टाइम पे बाल गंगाधर तिलक जो थे बच्चों, उन्होंने एक डिमांड की कि क्यों ना हम अपने संविधान, अपने भारत को चलाने के लिए भारतीय संविधान की स्थापना करें। पर यहाँ पे अंग्रेजों ने इस मांग को खारिज कर लिया था। तो आप ये चीज़ याद रख सकते हैं कि अठारह सौ पचानवे में सबसे पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने संविधान सभा की मांग रखी थी, वो थे हमारे बाल गंगाधर तिलक। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो बच्चों लाइक जरूर करना है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो अगर हम बात करेंगे, जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा था, आप देखेंगे कि उन्नीस सौ चालीस में अगस्त प्रस्ताव के माध्यम से अंग्रेजों ने इस बात को स्वीकार कर दिया था, पर अभी भी संविधान सभा के कार्य शुरू नहीं हुए थे। एट the end जब अंग्रेज वर्ल्ड वार सेकंड से फ्री हुए, उसके बाद उन्होंने डिसीजन किया और साथ ही साथ ब्रिटेन में चुनाव भी हो गए थे बच्चों। ये जो चुनाव था उन्नीस सौ पैंतालीस का चुनाव था, जिसके बाद ब्रिटेन में जो प्रक्रिया थी पूरी व्यवस्था चेंज हो गई थी और नए प्रधानमंत्री के रूप में एटली साहब पहुंच चुके थे। तो एटली साहब की घोषणा के बाद एक डिसीजन लिया गया कि एक मिशन भेजा जाएगा और उस मिशन का मेन उद्देश्य होगा भारत को स्वतंत्र कराना।
तो जब भारत में कैबिनेट मिशन लगभग 24 मार्च 1946 को पहुंचता है तो उस 24 मार्च 1946 के बाद डिसीजन लिया गया कैबिनेट मिशन के सुझाव के आधार पर कि अब भारत में संविधान सभा की स्थापना करनी है। तो इसका आंसर आपको यहाँ मिल जाएगा, कैबिनेट मिशन प्लान 1946। मैं उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो पसंद आएगी। अगर नहीं पसंद आएगी, कोई भी सजेशन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपको कोई भी चैनल के रिगार्डिंग भी कोई बात करनी है आप कर सकते हैं। आगे चलते हैं। पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? बच्चों देखो, अगर हम कैबिनेट मिशन के सुझाव की बात करें तो उन्होंने सुझाव दिया था कि शुरुआत में जो संविधान सभा बनेगी 389 उसके मेंबर रहेंगे। इन 389 में से 290 जो 292 जो थे वो थे ब्रिटिश भारत से, ब्रिटिश इंडिया से, चार जो थे वो थे चीफ प्रेसिडेंसी से, और उसके बाद 93 की बात करें वो थे हमारे देसी रियासतों से, जिनमें से हम मेनली बात करते हैं 552 में से। इनका हुआ है इलेक्शन और इनको किया गया था नॉमिनेट, इनको किया गया था निर्वाचित, 93 वालों को किया गया था मनोनीत। पर जैसे जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस का टाइम आया, भारत, हमारे प्यारे भारत का विभाजन हो गया, पूर्वी पाकिस्तान निकल के आ गया, पाकिस्तान एक देश बन गया, पश्चिमी पाकिस्तान निकल के आ गया। तो उसके बाद जो हमारी संख्या थी संविधान सभा की वो भी कम होगी और उस टाइम पे उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन के बाद हमारी जो संख्या थी वो सिर्फ रह गई थी दो सौ निन्यानवे। तो ये तथ्य हैं आपको याद रख लेने हैं। लाइट पब्लिक लाइट का प्रीवियस ईयर में अगर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन आ चुका है। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन भी आपके 2018 एच पी लाइट में पूछा गया था, संविधान सभा का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो देखिए क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा गया था, वहाँ पूछा था कि कब हुआ, तो वहाँ पे आपको याद रखना है 9 दिसंबर 1946 को। देखो आपको मैंने बताया था कैबिनेट मिशन 1946 में पहुंचा, उसके बाद चुनाव करवाए गए और उन चुनावों में 208 सदस्यों के साथ कांग्रेस लीड कर गई थी। और उसके बाद डिसीजन लिया गया, उस टाइम हमारे भारत के वाइसराय जो थे वो थे लॉर्ड वेवल, और लॉर्ड वेवल की घोषणा के बाद, लॉर्ड वेवल की घोषणा आई थी बच्चों 20 नवंबर 1946 को, और इस घोषणा के बाद डिसीजन लिया गया कि अब भारत में जो है संविधान सभा का कार्य शुरू होगा। तो एट the and 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में सुबह 11 बजे के टाइम, या आप लोग जब सुभाष कश्यप की बुक पढ़ेंगे तो उन राइटर ने ये सारी बात बताई है कि सुबह 11 बजे का टाइम था, सोमवार का दिन था, और दिल्ली के स्थान पे हमारी पहली बैठक शुरू हुई। जिस 9 दिसंबर की बैठक की हम बात कर रहे हैं इसमें लगभग 210 व्यक्ति पहुंचे थे, तो 208 तो हमारे कांग्रेस के थे और दो अन्य दल के थे। तो बच्चों ये हो गया हमारा फोर्थ क्वेश्चन। आगे चलते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो जब हमने 9 दिसंबर की बात की थी बच्चों, तो उस टाइम पे जो मेंबर थे, जो अध्यक्ष थे, उन्होंने फ्रांस की पद्धति को अपनाया और फ्रांस की पद्धति के आधार पर एक चीज़ डिसाइड की गई कि सबसे पहले जो वृद्ध हैं उनको हम अध्यक्ष बनाएंगे। तो उस टाइम पे सबसे पहले अध्यक्ष अस्थायी तौर पर टेम्परेरी कौन से बना दिए गए थे? सच्चिदानंद सिन्हा जी। पर जैसे जैसे प्रक्रिया आगे चली, सेकंड बैठक हुई ग्यारह दिसंबर उन्नीस को। तो 11 दिसंबर को अब उन्होंने वोटिंग के माध्यम से एक लीडर को स्थायी रूप से अध्यक्ष बना दिया और वो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद। तो 1946 से लेकर 24 जनवरी 1950 तक ये हमारे संविधान सभा के अध्यक्ष रहेंगे और उसी के बाद संविधान सभा ने डिसीजन ले लिया कि अब भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में इनको चुना जाएगा। तो ये क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ चुका है, आप लोग इसको अच्छे से कर लेना तैयार। आगे चलते हैं, संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई? देखो, प्रारूप समिति की नियुक्ति के पीछे की क्या स्टोरी है। सचिवालय के अध्यक्ष थे हमारे बी एन राव जी। तो बी एन राव ने जैसे प्रारूप समिति का गठन कर लिया, सॉरी प्रारूप बनाकर तैयार कर दिया, तो उस प्रारूप बनने के बाद बच्चों अब धीरे धीरे प्रक्रियाएं शुरू हो चुकी थी। अब प्रारूप बनने के बाद क्या किया गया कि बी आर अंबेडकर को नियुक्त किया गया कि आप प्रारूप समिति के अध्यक्ष बने। अब ये बी आर अंबेडकर जी का जो निर्वाचन पद्धति वाला जो क्वेश्चन है वो हम किसी और दिन करेंगे। आप सिर्फ अभी इतना याद रखिए कि बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और उस, उस पूरे प्रारूप समिति में सात मेंबर बनाए गए थे। अब ये प्रारूप समिति का जो गठन था ये किया गया आपका उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, देश स्वतंत्र हो चुका था, उसी वजह से बी आर अंबेडकर की जो सीट थी वो भी रिप्लेस हुई थी। पहला मैं हिंट दे देता हूँ आपको, पहला आएगा पूर्वी बंगाल और उसके बाद वो बम्बई क्षेत्र से चुन कर आएंगे, एम आर जयकर को रिप्लेस करेंगे। बाकी बीच की स्टोरी के लिए आप वेट करें, आने वाले लेक्चर्स में आपको इसको बता दिया जाएगा। आगे चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो आपने फर्स्ट मीटिंग की बात आज के क्लास में कर ली, नौ दिसंबर। अगली मीटिंग थी आपकी ग्यारह दिसंबर। अब तेरह दिसंबर की जो मीटिंग थी बच्चों, तेरह दिसंबर को डिसाइड किया गया कि हम एक उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत करेंगे और ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था ये रिप्रेजेंट किया गया था हमारे प्यारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो उस टाइम ये प्रधानमंत्री नहीं थे, संविधान सभा के मेंबर थे। उन्नीस सौ छियालीस का टाइम है और उस टाइम पे इन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव को सिर्फ प्रस्तुत किया था, सिर्फ पेश किया था। परंतु अगर यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ लिया गया कि पारित कब किया गया है तो आप टिक क्या करेंगे, बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। और उसी के बाद प्रस्तावना, जिसको आप उद्देशिका या जिसको आप इंग्लिश में प्रियम्बल बोलते हैं, वो कब एक्सेप्ट किया गया था, प्रियम्बल कब एक्सेप्ट की गई है वो आपको पता है। उद्देश्य, उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रियम्बल को संविधान में जोड़ा गया था। तो ये हो गया हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। आगे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन बोलता है भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार या अंगीकृत कब किया, मतलब कब जोड़ा भारतीय संविधान ने। तो ये तिथि आपको याद रखनी है बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। तो अब इससे जुड़े हुए तीन क्वेश्चन आते हैं, राष्ट्रगान कब किया गया, राष्ट्रीय गीत कब एक्सेप्ट किया गया, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कब बनाए गए। तो वो संविधान सभा की बारहवीं बैठक थी और वो बारहवीं बैठक कब हुई थी बच्चों, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो ये डेट भी याद रखनी है और ये तिथि बहुत बार पूछी गई है, सीजीएल में भी, सीएचएसएल में भी, हमारे हिमाचल के एग्जाम्स में भी, तो इंपॉर्टेंट बनती है। आगे चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ।
संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने के निर्णय इसलिए किया गया था क्योंकि, अब इसमें कारण पूछा गया है। देखो अलाइड के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, एनटी में ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। ये पूछा गया कि क्यों। आपको पता है कि 26 नवंबर 1949 को हमारा संविधान बनकर तैयार था, पर इसको पॉज कर दिया गया। इसमें कुछ 16 आर्टिकल से 16 अनुच्छेद थे जो लागू किए गए, बाकी सभी आर्टिकल्स को पेंडिंग रख दिया गया। क्यों? क्योंकि देखो उन्नीस सौ उनतीस का जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था लाहौर में रावी नदी के किनारे, वो रावी नदी के किनारे होने के बाद उस टाइम पे जो अध्यक्ष थे वो जवाहरलाल नेहरू थे, और उन्होंने यहाँ पे एक बात रखी थी कि अब हम हर एक वर्ष 26 जनवरी को एक त्यौहार के रूप में मनाएंगे, स्वाधीनता के रूप में मनाएंगे, स्वतंत्रता के रूप में मनाएंगे, और हम इस दिन को झंडा भी फहराया करेंगे। तो ये चीज़ें चलती रही 1930 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक चलती रही। पर उन्नीस सौ सैंतालीस को जब ब्रिटेन सरकार ने बच्चों एकदम से हमारे भारत को 15 अगस्त को स्वतंत्र कर दिया, तो उसके बाद आपका 48 था, 49 था, ये दो वर्षों में हमारे इस दिन की इंपॉर्टेंस कम होगी। तो एट the end Congress ने और संविधान सभा ने मेनली ये डिसाइड किया कि हम जो अपना संविधान है 26 जनवरी 1950 को ही लागू करेंगे। तो इस वजह से आपका ये क्वेश्चन का पहला ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। कांग्रेस ने इस तिथि को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्य संख्या कितनी थी? तो महिलाओं की कुल सदस्य संख्या थी बच्चों 15। तो लास्ट में जिस दिन सिग्नेचर हुए थे बारह बारहवीं बैठक के, तो टोटल मेंबर तो थे दो सौ निन्यानवे, पर इनमें से दो सौ चौरासी व्यक्तियों ने हस्ताक्षर किए थे, जिनमें से पंद्रह महिलाएं भी थी। और सबसे पहला हस्ताक्षर का अगर आपको पूछ लिया गया तो आपने क्या टिक करना है, वो है आपके जवाहरलाल नेहरू। तो इस तरीके से मैंने आपके सामने दस क्वेश्चन प्रस्तुत किए हैं। यदि आपको ये वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को हमारे साथ जोड़िए ताकि उनको इन क्वेश्चंस के माध्यम से हेल्प हो सके। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।